दिल्ली में 25 लोगों ने मोदी जी से सवाल पूछता हुआ पोस्टर लगाया था। मोदी जी, हमारे बच्चों की वैक्सीन विदेश क्यों भेज दिया? भारत सरकार के अंडर आने वाली दिल्ली पुलिस ने पोस्टर लगाने वालों को गिरफ्तार कर लिया, जबकि हमारा भारत देश संयुक्त राष्ट्र में खुद ये मान रहा है कि हमने अपने लोगों से ज्यादा वैक्सीन विदेश भेजी हैं।
Process has also supplied vaccines to over 70 nations. In fact, as of today, we have supplied more vaccines globally than have vaccinated our own people.
देखिए, जो सवाल कर रहे हैं उनका जवाब देना चाहिए। सवाल का जवाब हथकड़ी नहीं हो सकती। याद रखना चाहिए कि अभी भी देश में चुनाव होते हैं, अभी भी देश एक लोकतांत्रिक देश घोषित है। यह हथकड़ी कांड सिर्फ सवाल पूछने वालों को डराकर इमेज बचाने के लिए था। इसके बाद फिर किसी ने सरकार से सवाल नहीं पूछा। देखिए, 2014 से हिंदुस्तान की मीडिया ने नमक का कर्ज अदा किया है। कोरोना की दूसरी लहर में भी किया। नमक का कर्ज अदा करने के चक्कर में जब उनके खुद के एंकर मर रहे थे, रिपोर्टर मर रहे थे, तब भी प्रधानमंत्री को वैक्सीन गुरु और ना जाने क्या क्या बताया। देश का पापा तक कह दिया गया। कोई प्रधानमंत्री देश का बाप कैसे हो सकता है? लेकिन नमक इसी को कहते हैं। लेकिन विदेशी मीडिया शायद खाने में नमक कम लेती होगी, इसीलिए भारत देश के अस्पतालों, शमशानों में जो हुआ उसकी तस्वीरें छाप दी थी। किसी ने भारत देश के प्रधानमंत्री को कोरोना कंट्रोल करने वाला किंग नहीं कहा, लेकिन हिंदुस्तानी कैबिनेट ने हिम्मत नहीं हारी। भारत देश के चापलूस मंत्रियों ने खुद के देसी इंटरनेशनल डेली गार्डियन अखबार का सहारा ले लिया। इंटरनेशनल नाम की देसी वेबसाइट को देश की जनता ने पकड़ लिया। इसीलिए इंटरनेशनल लेवल पर देश अपना खुद का सही में इंटरनेशनल चैनल लॉन्च करने जा रहा है। सरकार को लग गया कि नकली से काम नहीं चलेगा भैया, झूठी बातों के लिए भी चैनल तो असली ही चाहिए होगा। हम कोई झूठ नहीं कह रहे हैं। मैं प्रज्ञा मिश्रा गोदी मीडिया नहीं हूँ, मैं निष्पक्ष और सच्ची पत्रकार हूँ। ये दीपक चौरसिया जी वाले चैनल न्यूज नेशन की वेबसाइट पर लिखा है कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने से लेकर CAA, NRC और किसान आंदोलन तक के मुद्दे पर अंतर्राष्ट्रीय मीडिया की आलोचना का शिकार हो चुकी केंद्र सरकार अब इससे निपटने के लिए नई तरकीब के साथ आई है। नेशनल ब्रॉडकास्टर प्रसार भारती ने हाल ही में एक सलाहकार के लिए टेंडर निकाला है, जो कि सरकार की अंतर्राष्ट्रीय मौजूदगी वाला चैनल लॉन्च कराने की योजना तैयार करेगा। इस इंटरनेशनल चैनल का काम भारत की छवि को दुनिया के सामने रखने का होगा। दीपक चौरसिया जी देश के जाने माने पत्रकार हैं, ये उन्हीं की वेबसाइट है। खैर, छवि समझें आप, इमेज को बचाने के लिए 25 लोगों पर पोस्टर लगाने के लिए दिल्ली में FIR हुई है। अभी तक देश में गोदी मीडिया और बगैर गोदी मीडिया वाले चैनल थे। अब इंटरनेशनल स्तर पर भी देश का मान सम्मान बढ़ाने में भारत का इंटरनेशनल न्यूज चैनल अपनी भूमिका अदा करेगा। जब विदेशी मीडिया भारत की चलती चिताएं दिखाएगा, देश के मुखिया को नाकामी का जिम्मेदार बताएगा, तो भारत का इंटरनेशनल स्तर का न्यूज चैनल भारत की खराब हालत का जिम्मेदार नेहरू की 70 साल की नीतियों को बता सकता है। दिल्ली वाले पोस्टर से खराब हुई इमेज सरकारी अंतर्राष्ट्रीय भारतीय न्यूज चैनल से ठीक हो जाएगी, जैसे कि अब तक भारत के भीतर ठीक की जा रही थी।
और मुझे पर्सनली ये समझ में नहीं आता कि जब भारत 70 से ज़्यादा देशों को अपने देश से ज़्यादा वैक्सीन बांट रहा है, अपने देश को भाड़ में झोंक कर विदेशी पॉपकॉर्न भून रहा है, तो फिर विदेशी मीडिया वाले भारत के बारे में बुरा क्यों छापते हैं? विदेशों में तो मोदी जी का डंका बजता था, विदेशों में पहली बार हमारी छवि दबंग टाइप बनी थी, लेकिन फिर भी विदेशी अखबार ऐसा कर रहे हैं। ये किसी के है नहीं। विदेशी अखबार वालों को भारतीय मीडिया से ईमान धर्म की क्लासेस लेनी चाहिए। अखबार और न्यूज़ पोर्टल सिर्फ सच दिखाने के लिए नहीं होते, सपना के ठुमके करीना के बेटे के लिए भी होते हैं। किस स्लॉट में कौन सी खबर होनी चाहिए ये भारतीय मीडिया से सीखना चाहिए। भारत की हर राज्य की सरकार हेडलाइन से चल रही है। कभी देश हिम्मत से चलता था, कभी मुल्क कर्मों से महान बनते थे, अब कागजों से बनते हैं। और हाँ, आपसे एक और बात कहनी है, सच को मजबूती से रखने के लिए ट्विटर पर फॉलो कीजिए, मुझे मजबूत कीजिए, मेरी शक्ति बनिए, ताकि सरकारों और उनके पत्रकारों से बराबरी के लेवल पर आकर बात की जा सके। मैं वहां आपको @PragyaLive यानी कि @PRAGYALIVE के नाम से मिलूंगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक कीजिए, तुरंत फॉलो कीजिए। चलते हैं, राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।